तो यहाँ पर आज हम लोग एक क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं जो गूगल के इंटरव्यू में आ चुका है। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि आप लोगों को एक एरे दिया हुआ है जिसके हर पोजीशन पे कॉइन पड़ा हुआ है और उस कॉइन का वैल्यू यहाँ पर उस नंबर के बराबर है जो एरे के अंदर प्रेजेंट है। जैसे कि यहाँ पर फाइव, तो यहाँ पर एक कॉइन है जिसका वैल्यू है फाइव, एक कॉइन है जिसका वैल्यू है टेन। तो यहाँ पर दो प्लेयर्स गेम खेल रहे हैं जिसमें आप है और आपका एक फ्रेंड है, और ये दो प्लेयर जो गेम खेल रहे हैं उसमें करना क्या है कि कोई भी एक प्लेयर या तो लेफ्ट मोस्ट या तो राइट मोस्ट कॉइन को उठा सकता है। अब आपसे पूछा यह गया कि अगर दोनों प्लेयर ऑप्टिमली खेल रहे हैं, दोनों जीतने के लिए खेल रहे हैं, तो आप लोग कितना मैक्सिमम वैल्यू बना सकते हैं। तो यहाँ पर मान लीजिए आप लोग फाइव फाइव मतलब कि जीए वाला जो कॉइन है जो जीरो इंडेक्स पे है जिसका वैल्यू फाइव है उसको आप लोग उठा देते हैं। तो नेक्स्ट चांस में दूसरे वाले प्लेयर जो कि आपका फ्रेंड है, मान लीजिए अमित है, तो उसको चांस मिलेगा, वो या तो थ्री या टेन में से कोई भी एक उठा सकता है। तो उस तरीके से ऑप्टिमली आप लोग खेलना है और यहाँ पर बताना कि मैक्सिमम आप लोग कितना गेन कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आंसर आ रहा है फिफ्टीन, आप लोग टेन उठाएंगे सबसे स्टार्टिंग में और उसके बाद उसको चांस देंगे, तो वो क्या करेगा, मैक्सिमम वैल्यू उठा लेगा सेवन, और वो मैक्सिमम वैल्यू जैसे ही सेवन उठाता है तो आपके पास ऑप्शन क्या बचता है, आप फाइव उठाएंगे। तो यहाँ पर आपका मैक्सिमम वैल्यू जो है आप लोग मैक्सिमम जो कैलकुलेट कर सकते हैं वो फिफ्टीन आएगा। सेम यहाँ पर एक और एग्जांपल दे रखा है। तो यहाँ पर हम लोग का सॉल्व करने का स्ट्रैटेजी ये होगा, हम लोग क्या करेंगे कि पूरा टोटल सम कैलकुलेट करेंगे इस एरे के अंदर जितना भी है, जैसे कि यहाँ पर फाइव प्लस थ्री एट और एट एट सेवन फिफ्टीन और यहाँ पर पूरा टोटल ट्वेंटी फाइव प्रेजेंट है। तो यहाँ पर हम लोग पूरा सम कैलकुलेट करेंगे। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर सबसे पहले एक टेक लेंगे। हम लोग क्या करेंगे कि फाइव को ऐड कर लेंगे, मतलब कि फाइव को अगर हम लोग उठाते हैं तो हम लोग रिकर्शन के मदद से यहाँ पर इसको कॉल करेंगे और चेक करेंगे कि फाइव को उठाने के बाद यहाँ पर जो रेस्ट ऑफ द एरे बच जा रहा है उसके अंदर मैक्सिमम वैल्यू कितना आ रहा है, ठीक है। और उसी तरीके से हम लोग एक बार टेन को उठाएंगे और लेफ्ट में जितना भी बच जा रहा है उसके अंदर से मैक्सिमम सम कितना निकल के आ रहा है। दोनों में से दोनों में से यहाँ पर जो भी कम रहेगा उसको हम लोग सम में से घटा देंगे, यानी कि मैक्सिमम वाला सम के अंदर इंक्लूडेड रहेगा। तो हम लोग का ये प्रोसीजर होने वाला है और हम लोग यहाँ पर Dynamic Programming का इस्तेमाल करेंगे, यानी कि हम लोग स्टेट वैल्यू को एरे के अंदर स्टोर करेंगे। तो यहाँ पर उसके बाद देखिए टाइम कॉम्प्लेक्सिटी का कंस्ट्रेंट हम लोग को बिग ऑफ एन स्क्वायर दिया गया है और यहाँ पर स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी का कंस्ट्रेंट हम लोग को यहाँ पर बिग ऑफ एन स्क्वायर ही दिया हुआ है, यानी कि हम लोग एक मैट्रिक्स यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले एक फंक्शन बनाते हैं। तो यहाँ पर फंक्शन हम लोग को स्टैटिक ही बनाना पड़ेगा क्योंकि हम लोग इसको स्टैटिक मेथड के अंदर यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लोग क्या क्या चीज़ का जरूरत होने वाला है, सबसे पहले हम लोग को एक एरे चाहिए जो कि हमारा एरे है, वो एरे हम लोग को चाहिए। हम लोग क्या करेंगे, स्टार्टिंग का जो इंडेक्स है वो मंगवाएंगे। तो यहाँ पर स्टार्टिंग का इंडेक्स यहाँ पर फाइव है, तो यहाँ पर उस तरीके से हम लोग स्टार्टिंग और एंड इंडेक्स यहाँ पर मंगवाएंगे। अब नेक्स्ट हम लोग को चाहिए होगा एक Dynamic Programming के लिए। हम लोग जब भी Dynamic Programming यूज़ करते हैं तो हम लोग को स्टेट वैल्यू को स्टोर करते हैं किसी ना किसी एरे के अंदर या मैट्रिक्स के अंदर। तो यहाँ पर हम लोग को मैट्रिक्स का ज़रूरत होगा, तो यहाँ पर लॉन्ग डीपी और यहाँ पर ये। अब उसके बाद मैंने जैसा कि आप लोगों से कहा कि हम लोग यहाँ पर पूरा एरे का सम कैलकुलेट कर लेंगे, तो उसके लिए हम लोग को सम कैलकुलेट मतलब सम का भी कैलकुलेटेड वैल्यू चाहिए। तो यहाँ पर इंट सम।
और यहाँ पर इस ब्रैकेट को ओपन करके हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग को सबसे पहले बेस केस लिखना होगा। बेस केस में यहाँ पर क्या हो सकता है, बेस केस में ऐसा हो सकता है कि स्टार्ट का जो वैल्यू है वो एंड से बड़ा हो गया। स्टार्ट का वैल्यू अगर एंड से बड़ा होता है तो हम लोग क्या कर देंगे, रिटर्न ट्रू कर देंगे, मतलब रिटर्न ट्रू नहीं, रिटर्न जीरो कर देंगे। यानी कि यहाँ पर ये गलत कुछ हो रहा है यहाँ पर कि स्टार्ट का जो वैल्यू है वो एंड से कभी भी बड़ा हो नहीं सकता, तो यहाँ पर हम लोग जीरो रिटर्न कर देंगे, यानी कि यहाँ पर इसका सम जो भी मैक्सिमम सम आप लोग ले सकते हैं वो जीरो है। अब उसके बाद हम लोग चेक करेंगे कि जो ए आर आर का जो लेंथ है वो कहीं जीरो तो नहीं हो गया, यानी कि ए आर आर का हम लोग लेंथ कैलकुलेट करेंगे और चेक करेंगे जीरो की जीरो की नहीं। या अगर मान लीजिए कोई एम्प्टी एरे यहाँ पर भेजता है तो यहाँ पर उसका सम क्या ही निकल सकता है, उसका सम तो यहाँ पर जीरो ही आना है, ठीक है। अब उसके बाद सेम हम लोग चेक करेंगे स्टार्ट का वैल्यू जो है वो कभी भी वो कभी भी ए आर आर से ए आर आर का जो लेंथ है उससे बड़ा नहीं हो सकता। तो अगर यहाँ पर बड़ा हो जाता है लेंथ माइनस वन से तो यहाँ पर हम लोग फिर रिटर्न कर देंगे जीरो, और यहाँ पर जो एंड वैल्यू है वो हम लोग का जीरो से छोटा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर लेस देन अगर जीरो होता है तो भी रिटर्न कर देंगे। और यहाँ पर हम लोग सेम कॉपी पेस्ट करते हैं इसको, और यहाँ पर वाइसे वर्सा, यानी कि ये दोनों चीज़ हम लोग स्टार्ट एंड पे वापस से लगवा लगाते हैं, कंट्रोल वी, और यहाँ पर स्टार्ट की जगह एंड कर देते हैं, और नेक्स्ट चीज़ है हमारा, और यहाँ पर ये इसको स्टार्ट कर देते हैं, ओके फाइन। तो यहाँ पर हम लोग ने बेस केस लिख दिया। अब उसके बाद हम लोग यहाँ पर डायनेमिकली प्रोग्राम डायनेमिक प्रोग्राम का एरे का यूज़ करने वाले हैं। तो हम लोग क्या करेंगे कि क्या हम लोग का स्टार्ट का जो वैल्यू है वो क्या बराबर हो चुका है एंड के वैल्यू से, यानी कि अब हमारा जो एरे बचा है उसके अंदर सिर्फ एक ही एलिमेंट प्रेजेंट है। तो हम लोग क्या करेंगे कि जो भी पोजीशन है, मैं बताता हूँ आप लोगों को, जैसे मैं यहाँ पर डी पी स्टार्ट और डीपी का स्टार्ट और एंड पोजीशन, यानी कि जिस भी इंडेक्स पर होंगे, तो मैट्रिक्स के अंदर इंडेक्सिंग कैसे होता है, जीरो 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 वन, तो उस तरीके से हम लोग क्या कर रहे हैं कि मान लीजिए हमारा एरे अगर थ्री से लेकर के टेन तक का है तो स्टार्ट क्या होगा थ्री, मतलब कि यहाँ पर वन, और एंड क्या होगा थ्री, ठीक है। तो वन और थ्री यानी कि जब स्टार्ट और एंड वन से थ्री के बीच में है तब हम लोग का मैक्सिमम सम कितना निकल के आ रहा है, तो वो हम लोग स्टोर करेंगे। तो यहाँ पर जब भी स्टार्ट और एंड का वैल्यू इक्वल हो जाता है, वो कहाँ पर इक्वल होगा, यहाँ पर सेवन पर इक्वल हो सकता है। तो यहाँ पर कभी भी अगर ऐसा इक्वल हो जाता है तो हम लोग क्या करेंगे, बोलेंगे कि जो एरे के अंदर एलिमेंट है उसी को रहने दो। अगर एक ही एलिमेंट है तो हम लोग का मैक्सिमम सम कितना निकल सकता है, जो एलिमेंट प्रेजेंट है वही। अगर ऐसा नहीं है, अब हम लोग आते हैं एल्स कंडीशन में। अब एल्स कंडीशन के अंदर हम लोग चेक करेंगे कि क्या जो हमारा डीपी का जो एरे है, जो डीपी एरे है उसके अंदर पहले से कोई वैल्यू है या फिर वो जीरो है। अगर पहले से कोई वैल्यू है इसका मतलब कि हम लोग उसको पहले ही कैलकुलेट कर चुके हैं, तो हम लोग को दोबारा से कैलकुलेट करने का ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए हम लोग यहाँ पर सबसे पहले चेक कर लेंगे कि डीपी जो एरे है हमारा, यानी कि स्टार्ट और एंड इंडेक्स जो है वो कहीं ज़ीरो के बराबर अगर है, इक्वल्स टू इक्वल्स टू zero है, तब हम लोग इसके अंदर कैलकुलेशन फर्दर करेंगे। यानी कि ये जो स्टार्ट, जो हमारा स्टार्ट इंडेक्स है और एंड इंडेक्स है, इसका जो मैक्सिमम सम है वो अभी तक हम लोग कैलकुलेट नहीं किए हैं। अब हम लोग को कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे डीपी स्टार्ट और एंड और इक्वल्स टू हम लोग क्या करेंगे, तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि सम माइनस हम लोग एक बार स्टार्ट से स्टार्ट करेंगे और कैलकुलेट करेंगे कि सम कितना आ रहा है, फिर एंड से स्टार्ट करेंगे तो जो दोनों में से मिनिमम आएगा उसको यहाँ पर सम में से रिमूव कर देंगे। सम में से रिमूव अगर हम लोग मिनिमम वाला करते हैं तो मैक्सिमम वाला उसमें एडेड रहेगा, तो वही से, सेम काम करेंगे। तो यहाँ पर math dot min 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 सांप जो भी, तो यहाँ पर मिन, और इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे कि रिकर्शन का यूज़ करेंगे। रिकर्शन कैसे यूज़ करेंगे, तो यहाँ पर हम लोग कैलकुलेट को वापस से कॉल करेंगे। यहाँ पर ए आर मैंने लिखा है जबकि ए आर आर का इस्तेमाल हो रहा है, तो वो बाद में देखते हैं कहीं मैंने गलती तो नहीं किया। तो इसके अंदर हम लोग क्या क्या पास करेंगे बहुत ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले हम लोग को एरे पास करना होगा, उसके बाद स्टार्ट इंडेक्स जो है वो हम लोग प्लस कर देंगे, यानी कि अगर मैं फाइव को सेलेक्ट कर रहा हूँ तो मुझे इस इस एरे में से उसको रिमूव करना होगा। तो यहाँ पर स्टार्ट के इंडेक्स के वैल्यू को बढ़ाकर मैं थ्री कर दूंगा, यानी कि अब थ्री से टेन के बीच में चेक करोगे कितना सम है। तो यहाँ पर स्टार्ट प्लस वन कर देंगे और एंड हम लोग का सेम ही रहेगा, यानी कि थ्री से लेकर के टेन तक जाओ, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर हमारा डीपी एरे था और डीपी एरे के बाद अब हम लोग सम में क्या करेंगे, जैसे ही मैंने क्या किया कि फाइव को ले लिया तब मुझे क्या करना होगा, सम में से हटाना पड़ेगा उसको, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सम से हटा करके उस वैल्यू को भेजूंगा, यानी कि मैं क्या कर रहा हूँ कि मैंने कहा कि अगर एरे अब कुछ थ्री से टेन तक में, यानी कि तो अब इसका जो सम है वो अपडेट करना पड़ेगा, तो मुझे क्या करना होगा कि इस फाइव को यहाँ से रिमूव करना होगा। तो इसलिए हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, sum minus A R of start, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, वापस से सेम चीज़ को कॉल करेंगे, लेकिन अब हम लोग एंड के वैल्यू को इस्तेमाल करेंगे, यानी कि अब हम लोग यहाँ पर टेन को रखेंगे और बाद बाकी एरे को भेजेंगे और बोलेंगे कि इसमें से कैलकुलेट करके कितना सम आ रहा है। तो यहाँ पर स्टार्ट प्लस वन जो है उसको चेंज करके एंड माइनस वन करेंगे और यहाँ पर sum minus A R end कर देंगे, ठीक है। यानी कि अगर हम लोग टेन को सेलेक्ट करते हैं तो फाइव थ्री सेवन का जो सम होने वाला है वो कितना है, तो यहाँ पर ये कुछ वैल्यू रिटर्न करेगा। तो sum minus math dot min करेंगे, दोनों में से जो मिनिमम वैल्यू आएगा उसको हम लोग डीपी स्टार्ट और एंड में स्टोर करवा देंगे। और यहाँ पर उसके बाद हम लोग क्या करना होगा, हम लोग को यहाँ पर सिंपल सा काम है, डीपी स्टार्ट और एंड। तो यहाँ पर आप लोग स्टार्ट और एंड में जो भी इंडेक्स भेज रहे होंगे यहाँ पर इस फंक्शन के अंदर, वो मान लीजिए कि आप स्टार्ट इंडेक्स वन भेजते हैं और एंड इंडेक्स थ्री भेजते हैं, तो इन ये जो तीन एलिमेंट है इसके बीच में मैक्सिमम आप लोग कितना चाहते हैं वो आप लोगों का कैलकुलेट हो जाएगा। और यहाँ पर हम लोग चाहते हैं कि पूरे एरे से हो, तो हम लोग क्या करेंगे जीरो और एन माइनस वन भेज रहे होंगे। तो सबसे पहले हम लोग को सम कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो सम कैलकुलेट करने का सिंपल सा तरीका है, तो वो तरीका क्या है कि हम लोग एक फॉर लूप चला देते हैं। तो इंट इंट नहीं, बाय द वे इंट नहीं, यहाँ पर हम लोग का लॉन्ग है, लॉन्ग और sum is equals to zero, और यहाँ पर for int i is equals to zero, i less than n, i plus plus, fine. उसके बाद sum is equals to sum plus A R R I, simple simple, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग का सम कैलकुलेट हो चुका है। अब हम लोग को एक डी पी एरे भी भेजना है, तो यहाँ पर लॉन्ग डी पी और is equals to new long long.
और यहाँ पर हम लोग को साइज़ मेंशन करना होगा तो एन इंटू एन साइज़ का ही हम लोग यूज़ कर सकते हैं क्योंकि कंस्ट्रेंट दिया हुआ है यहाँ पर स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी का, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग का हम लोग को इस एरे को भेजना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लोग कैलकुलेट को कॉल करते हैं, कैलकुलेट तो यहाँ पर, और इसको रिटर्न भी तो करना है हम लोग को, तो रिटर्न रिटर्न कैलक्यू कैलकुलेट कैलकुलेट को कॉल कर देते हैं हम लोग। और यहाँ पर एरे भेजना है हम लोग को, और एरे के साथ हम लोग को स्टार्ट इंडेक्स जो कि हम लोग यहाँ पर ज़ीरो होने वाला है, उसके बाद यहाँ पर एंड इंडेक्स जो कि हम लोग का एन माइनस वन होने वाला है, और यहाँ पर सेम चीज़ है डीपी, तो डीपी एरे भेज देते हैं, और यहाँ पर जो सम है उसको भी भेज देते हैं। और उसके बाद हम लोग इसको सबमिट करते हैं, कंपाइल करते हैं सबसे पहले। बाय द वे यहाँ पर जब भी आप लोग किसी भी Competitive Programming के अंदर कोई भी कॉम्पिटिशन के अंदर कर रहे हैं तो यहाँ पर सबसे पहले कंपाइल कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम लोग को एक एरर देखने को मिल चुका है। तो यहाँ पर illegal start of expression, line number कुछ बताया इसने, तो 63 बता रहा है। यहाँ पर हम लोगों ने सेमी कॉलन नहीं दिया है। और यहाँ पर बाय द वे फाइन, ठीक है, मैथ डॉट मीन, ओके, एक बार वापस से रन करते हैं। यहाँ पर ये एरर दिखा रहा है, ऐसा क्यों? काम करते हैं, इसको सिंगल लाइन में डालते हैं पहले। ओके समझ गया मैंने, मैं समझ गया। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, एक कॉमा आ जा रहा है, तो इसको हम लोग को हटाना पड़ेगा। यहाँ पर सम कैलकुलेट सम, तो यहाँ पर दिक्कत क्या आ रहा है, अच्छा अच्छा ओके ओके फाइन। तो यहाँ पर इंट सम कर दिया हम लोगों ने, यहाँ पर लॉन्ग सम करना होगा। वापस से कंपाइल करते हैं, फिर एरर आ गया, दिमाग ख़राब करके रखा है। ओ माय गॉड, ए आर नहीं है, ए आर आर है, ए आर आर। चलिए अब वापस से रन करते देखते हैं इस बार क्या एरर आता है। फिर एरर, ओ माय गॉड, यहाँ पर ये एक आ, वो थोड़ी है मैट्रिक्स थोड़ी है, यहाँ पर एक सिंपल सा एरे है तो जिसके अंदर हम लोग स्टार्ट या एंड कोई भी इंडेक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। आई गेस अब चल जाना चाहिए, अब भी नहीं चला। Missing return statement 65, missing return statement, यहाँ पर हम लोगों ने रिटर्न कर दिया, इसको हम लोग को यहाँ पर रिटर्न करना पड़ेगा, return DP, DP start end. देखिए यहाँ पर ये फाइनली रन कर चुका है, यहाँ पर हम लोग का 15 आंसर आ चुका है। अब इसके बाद हम लोग करते हैं सबमिट। यहाँ पर सारा टेस्ट केस यहाँ पर रन हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए हम लोग का सक्सेसफुली टेस्ट केस रन हो चुका है। तो आज की इस वीडियो से इतना, मिलता है इसके नेक्स्ट वाले वीडियो के अंदर किसी और क्वेश्चन के साथ में। तब तक के लिए गुड बाय।